इसान के लोग करेंगे इसकिल लंग रहेंज़न, बेसकिली कॉम्प्रिहेंज़न क्यूं पहा जाए, कॉम्प्रिहेंजन कितना इंपॉटेंट है, आपके एक्साम में कितने माक से कोशन पूछे जाएंगे, इस सब का ग्यान आपके पास होना चाहिए, कि Comprehension का मतलब क्या होता है एक्जाम में पूस्ता क्यों है कितने मांक्स का होता है Everything you should know तो सब कुछ आपको पता होना जी बढ़िया से बिसके लिए में बात करूँ आपके साथ तो Comprehension Word अपने आप में नाउन है है क्या ये? नाउन नाउन का मतलब यहाँ पे Comprehension का हिंदी क्या हो गया? समझ और समझ का मतलब होता है विजडम विजडम का मतलब वहाँ बुद्धी मानी आजाओ बुद्धी मानी ये वर्ड बना है Comprehend से Comprehend is a verb not noun Comprehend verb है इसका मतलब होता है To understand समझना यानि To understand करना समझना यानि आपकी समझदारी कितनी है यहाँ एक्जामनर चेक करता है मतलब Comprehend में ये चेक करता है कि कहीं जो exam देने वाला candidate है कहीं वो पागल तो नहीं क्योंकि कोई पागल इंसान के पास समझदारी नहीं होता इसलिए वो Comprehension Solve नहीं कर सकता अब सोचो कितना important topic है इसलिए UPC में Comprehension से लगभग 60 marks के question पूछे जाते है Comprehension Topic से UPC IS में 60 नमर कोईशन कहां पूछते हैं PT में CSAT PT कहते हैं उसको Primary Test यहां पूछता है 7 नमर का 75 marks का पूछता है MENS में UPC के कहानी IS की यानि बिना Comprehension के तुम DM नहीं बन सकते राइट यानि PT में 60 marks के और 75 नमर के MENS में यानि यह आपके लिए कितना important सोच लो हो गया UPC करने के लिए 60 और 75 रच्छी बात अब गोसर ASAC तो ASAC या पिदेल ही ASI है ना CPO तो किसी भी एक्जाम में Comprehension Tier 1, Tier 2 की बात करें तो दोनों मिला करके 30 से 40 कोश्चन यानि 30 से 40 समाग से कोश्चन पुछे जाते हैं अब सोचो कि ASAC CPO में आपके पास 250 नमर के कोश्चन है 250 Tier 2 200 Tier 1 50 250 हो गए 250 में कितने माँ उसके 30 से 40 अब सोचो कि एक टॉपिक से 30 से 40 समाग से कोश्चन आपके एक्जाम में पूछा जा रहा है तो आप खुद अनमान लगा लो कि यहां पार्ट कितना महत्वपूर्ण टॉपिक है Clear? तो इतना important टॉपिक है Comprehension और इसको हम लोग इगनोर करते है Right? तो इगनोर नहीं करना है आज से इसको सुरू करना है और हाँ मैं आपको जगा क्यों रहा हूँ कि मान लो मैं अपना हा रहा हूँ आप नावन उल्जे पड़े हूँ तो सिर्फ नावन पढ़ने से selection हो जागा क्या? नहीं होगा आपको comprehension भी आना चाहिए close test भी आना चाहिए PQRS भी आना चाहिए common error भी आना चाहिए दूसरी बात जब आप एक्जाम में बैठते हो तो क्या एक्जाम में बैठने से पहले अपने आपको उसके लिए त्यार किया है? बस पहले लिया coaching पर dependent है जो coaching बाला कहेगा वही काम करेंगे तो सबसे पहला चीज़ धर्मेंसर जगे हुए हैं और जगाते हैं ने अंदकार में रहते हैं ने अंदकार में किसी को रखते हैं तो सीधी बात है कि मैं हर मंगलवार तुम्हें जगाऊंगा और आठ दिन का ताइम देंगा जगने के लिए कि प्रैक्टिस भी करो और फिर मंगलवार प्रैक्टिस भी कराऊंगा बस मज़ गए तभी आपका स्लेक्शन सौ परतिसत हो जागा यह मुझे पूर्ण भी स्वास है कि एक बैच में से सारे बचे नहीं जगेंगे जगेंगे दो-चार परसंट ही बाकि फिर भी सोई रहेंगे कोई बात नहीं कमसे कम मुझे आत्मा ये तो नहीं कहगा कि सर ने जगया नहीं था जब हमें अलार्म लगाते हैं सुबह में और अलार्म बंदर के फिर सोजाते हैं कि कल से जगूंगा और हर दिन प्रकिरिया यही होता है तो घड़ी को दोस्त नहीं देते कि भाई घड़ी में गल्ती था कि मुवाइल में गल्ती था या अलाम बाच में गवर था कि वो बजा नहीं, वो तो बचार अपना काम किया था, हम नहीं जगे, इसलिए अपने आपको सोचते हैं कि मेरी में ही गलती है, मोबाइल घड़ी सब सही है, यानि कि मैं आपको जगा रहा हूं, बस आप जागो या ना जागो, आपकी समस्य होगी, लेकिन मैं कोशिस करूँगा कि आपको जगा दूँ, खेर, तो हमने कहा कि 30 से 40, 30 तो 40 मार्क से कॉम्प्रहेंसन आपकी एक्जाम में पूछे, जाएंगे, पूछे जाते हैं, राइट, अब ये पार्ट होगी आपके लिए इंपॉर्टेंट, अब समझो, कितने मार्क से कॉश्चन कॉम्प्रहेंसन सही रहता है, अब कैसे इसको पढ़ें, कैसे बनाएं, इसके लिए टॉपिक्स क्या चाहिए, तो देखो बटा, इसके लिए पर्टिकुलर कोई टॉपिक्स नहीं इंग्लिस में है, चुकि ये कॉश्चन कॉम्प्रह इसलिए इंग्लिस का होता ही नहीं, यह होता है जिग्रफी का, यह होता है हिस्ट्री का, यह होता है पॉलिटी का, यह होता है साइंस टेक का, यह होता है करेंट का, यह दुनिया का होता है, इसलिए इसमें कोई टेक्निक और मेथड नहीं है, यह पार्ट है लेंग्विज क यानि आपको language understanding होना चाहिए, उसके लिए chapters कुछ आना चाहिए, जैसे tense, voice, narration, preposition, conjunction, इस chapters का आपके पास ग्यान overall होना चाहिए, अगर इस chapters का ग्यान है, तो आप बहतर समझ बना सकते हो, clear, इसके साथ साथ, जैसे मान लो, comprehension solve करना है, तो इस तरह का एक passage होगा, अब passage होगा, इ एक passage में 100 सब्द है, right, और पांच question है, one, two, three, four, and five, अब पांच question है, passage दिया हुआ है, right, अब आपको इसको बनाना है, तो सबसे पहले करना क्या है, अभी मैं बता रहा हूँ, overall, फिर एक पार्ट लिखवाऊँगा आराम से, समझाते होगा काम करूँगा, ठीके, अब यह क अब परेंसम रहना है, क्या आपने कई बिचार किया है, कि एक question solve करने में, मुझे examiner कितने second का time देता है, बिचार किया कभी, नहीं किया होगा, एक question को solve करने में, आपके पास 27 seconds का समय होता है, एक question को solve करने में, 27 seconds का समय आपको दिया जाता है, right, अब 200 mark से question है, अब 27 seconds में solve करना है, अब 27 seconds में क्या तुम इस passage को पढ़ पाओगे, नहीं sir, तो क्या आपने कभी आजमाया है, क्या आपकी reading speed कितनी है, क्या आपने एक stop bus लगा के कभी कोशिस किया है पढ़ने की, कि with understanding, समझने के साथ साथ आपके speed कितनी है, नहीं किया हो कभी, कभी आपन के like, तुम हो की नहीं हो, अब आप लड़ने जिससे जा रहे हो, तो क्या उसे छोटे को तुम हराया कभी, नहीं हराया, तो पहले आजमालो कि इसके साथ हाथा पाई करना है, और मुझसे कितना पहलवान है, उसके साथ ना तो सही किसी के साथ कम समझने हाथा पाई करके check कर ले तो हमने आज तक चेक नहीं किया, तो अब चेक करना है, आपको स्टॉप बस लेना है मुवाइल में, पांस मिनिट कलाम लगाना है, और फिर कोई भी पेपर, NCRT, योजना कुछे तो कोई ले लो, हिंदू भी जो ले लो, आप पढ़ना सुरू कर दो, घड़ी बज जा तो तुम्हारी स्पीड अच्छी स्पीड है, अगर एक मिनिट में पचास सथ पढ़ रहा हो, तुम्हारी सिफ सबसे घटिया है, यहनी पचास तो हो नहीं चाहिए, कम सकर में 100 प्लस हो चाहिए, यहनी आपकी स्पीड बित अंडरस्टेंडिंग, 100 वर्ट्स पर मिन प्रती में 200 सब्द हो जाएगा, यानि एक कोश्टन को 27 सिक्रिमा पासा ही से स्पीड कर सकते हैं, अगर स्पीड उससे कम है, तो खुल सोचो कि इस पैसे को पढ़ने में तुम्हें लग रहा है, पांच मिनट, फिर पांच मिनट को उसको पढ़ने लग रहा है, दस मिनट, और ऐसे कुछता है नài, तो कॉमप्रीयंसम का पाद क्या होता है, छूट जाता है, तो इसलिए आपका कॉमप्रीहंसम क्या होता ह। हम लगह रहता है क endeavors, कॉम परीस हमंत, पजद जाता है क्योंकि मेरा मंद में सइकोलोजी होता है कि यह रहा काम प्रेहंसम पॉहंगा, तब्या रहता है यह दुना पढ़ना पड़ा इतना पड़ना पड़ेगा को छोसान देखा दिमांग खराब प्रहले देखते हैं हलका वाला कोशन एक लाका कॉमुणि रेर दिखा अच्छे इसको पढ़ते हैं पता है कि टाइम अधिक ले रहा है, श्योर नहीं है कि अंसर राइट है कि रहा है, लें कॉम्प्रेहेंसर में तुम्हारा अंसर 100% राइट हो रहा है, लेकिन बस एक बज़ा है रेडिंग है इसका मतलब अब यहां से पढ़ना सुरू करो, लिखना सुरू करो, कॉम्प्रेहेंसर मराने के लिए, सबसे पहला पॉइंट है, रेडिंग आलो, यहां पर टेक्निक ट्रिक्स पर पापिस आऊंगा, सबसे पहले कुछ मेथट पढ़ लो, फिर सिखाऊंगा इसके ट्रिक्स, देखो, लिखा रहेगा, तो कमसम घर पर कुछ कर लोगे, लिखा नहीं, लिखो के नहीं, तो फिर फादा नहीं, लिख लो और आज पहला पॉइंट लिखो, रेडिंग हैबिट, रेडिंग हैबिट, यानि आपके पास पढ़ने की आदत होनी चाहिए, कैसे रेडिंग हैबिट, यानि पढ़ने के स्पीड तेज होनी चाहिए, पढ़ने के स्पीड तेज होनी चाहिए, फास्ट रेडिंग हैबिट, यानि आप जब पहू, तो आपके स्पीड क्या होनी चाहिए, तेज, फास्ट रेडिंग हैबिट, राइट बच्चे, अब आपके स्पिर्ट क्या होंए चाहिए? Fast Leading Habit, यानि आप तेज पहूँ, अब प्रशन उटता है सर क्या पढ़ें? तो वह पहूँ, जो एक्जाम में आता है, क्या आता है सर? तो आपके एक्जाम में वही चीज़ आएगा, जो आप पहूँगे, जैसे N-C-E-R-T N-C-E-R-T पहूँ, सुरुवात कहां से करें? Class 6 से करो सुरुवात. क्यों? क्योंकि जब तुम्हारा मन कहेगा, कि Class 6 के पहरे हो, अगर Class 6 तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है, तो Class 10 समझ में कहां से आएगा? तो एक psychological होगा, कि तुम Class 6 समझने लाइक बन जाओगे. इसलिए कहां सुरुवात करो? N-C-E-R-T से, Class 6 से. मैं कहता हूँ, अगर N-C-E-R-T समझ में नहीं आ रहा, तो तुम चंपक ले लो. क्यों? जोग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी, इंगलीस की नहीं खरीद नहीं है? इंगलीस मेडिया में खरीदना है. बसमया, इंगलीस में लिखा होना चाहिए. जोग्राफी खरीद लो, हिस्ट्री खरीद लो. ठीक है? बहुत दिगत हो, जैसे चंपक का नाम क्यों लिया हमने? कि चंपक तुम्हें लिया, उसमें पता तुम्हें पहले से कहानी होगा. क्या तुम उस कहानी को पढ़के दूसरे को समझा सकते हो? तुमने पढ़ा कहानी, ठीक है भाई? देखो, कॉम्प्रिशन के अक्रक्स है. लाइक चंपक है. तुमने कहानी पहा, कहानी बंद करके, क्या तुम चंपक की पूरी कहानी टोल कर सकते हैं? बता सकते हो कि भाई, यह कहानी इसमें है. अगर बता सकते हो, तो तुम्हाँ लेवल चंपक सुपर हो गया. फिर तुम एंसरी पहाँ आजाओ. बाई, तीस रुपया खर्च कर लो चंपक पे. कितने कहता है जी? 30 का. तो तीस रुपया खरीद लो. किस बात का सरम? राइट? खरीद के पहल लिया, फिर एंसरी खरीद लो. एंसरी लेवल उपर है, तो योजना पर आजाओ. योजना सूपर है, कुरुशत्रा पर आजाओ. कुरुशत्रा है, टेल मीवाय पर आजाओ. जब ये पूरे किताब पर होगे, तो आपके पैसेज, कहीं न कहीं इससे होगा, इससे होगा, इससे होगा, चैन से आडिस होगा. इससे बाहर पैसेज नहीं होता यानि जो एक्जाम में कोश्टन पूछे जाते हैं वो इन ही सारी किताबों की मदद ली जाती है क्योंकि वो पहार नहीं होता इन ही सारे बुक से आपके कोश्टन पूछे जाहेंगे तो सबसे पहला चीज एंसी आर्टी योजना कुरु छेत्रा टेल मी भाई इन सारे मैगजिन का आपके पास घ्यान होना चाहिए आपके टेबल पर किताब होना चाहिए क्लियर रीडिंग हैबिट मुझे हाथ ठक बताना कितने बच्चे ऐसे हैं जो प्रती दीन रीडिंग हैबिट रोज करते हैं डेली करते हो पक्का बहुत सुन्दर आजाओ इसका मतलब है कि आपको अंपक चंपक पढ़ने की जरूत नहीं है है आप हिंदू पढ़ लो योजना पढ़ लो कुरुषेत्रा पढ़ लो तेली भाय पढ़ लो अब इसको पढ़ोगे तो आपके अंदर एक समझ बननी शुरू हो जाएगी अजवा पढ़ रहे होंगे तो आपकी विज्डम आपकी समझदारी अच्छी हो गई होगी क्लियर बापिस आजाओ हमने कहा रीडिंग है विट और फॉस्ट इडिंग है अब यह हम लों मेथट की बात करें नुमर्ट टू पॉइंट गेट रीड ओफ रिग्रेशन नुमर्ट टू क्या है बच्छे गेट रीड ओफ रिग्रेशन गेट रीड ओफ का मतलब होता है छुटकारा पाना गेट रीड ओफ मतल्ब क्या होता है छुटकारा पाना यानि आप छुटकारा पाएं इसे रिग्रेशन से गेट रीड ओफ पढै लिग्रेशन का मतलब क्यो होता भाई रिग्रेशन का मतलब होता है यृ गो दसेम कंटेक्स्ट आगे लिगद गीन-गीनiği से माहलoure हुआ दो ती लाइन पहा उडा फिर बापिस, इसे कहते हैं रिग्रेशन, मतलब यू गो दा सेम कंटेश्ट अगें एंड अगें, एक ही लाइन को दुवारा पढ़ना जिवारा पढ़ना, और यू आप उसको समझने का प्रयास कर रहे हो कि क्या लिखा हुआ है, बसमेरो, लेकिन ह होता क्या है एक दिमाग का जो खेल है न दिमाग उस चीज को समझता है जो इसको इंटर्टेन करता है जो इसको इंटर्टेन नहीं करता उसको आउट कर देता है और फिर वही ले जाता है जहां इंटर्टेन्मेंट हो जैसे मालो तुम कुछ पर रहे हो जैसे तुम पर रहे हो समझ में आया तू छिक अगर समझ में नहीं आया तो वह बात दिमाग लाएगा जो टेंशन की बात होगी जो आनंद की बात होगी जब तुम किताब निखा लोगे तो दीन भर नहीं दुनिया भर का टेंशन लादेगा दिमाग में उसने ऐसे बोला था, उसने ऐसे चुआ था, उसने ऐसे किया था, वह ऐसे बोला था, सारी बाद बनवाएगी, जब तुम किताब निकालोगे, कोई थपर मारा था, दो दिन पहले, किताब के टाइम में थपर या जन्हाट याद आएगा, और किताब खुला है, कल्पना करो, कल्प मिलेगा, तो मैं इसे कुट दूंगा उसकी, किताब बंद, कुटना बंद, सारा ख्यल किसका है किताब का, क्योंकि समझ में तोब नहीं रहा, और समझ में नहीं रहा, तो मैंड कहा है, दौरता रहेगा, यह तीन concept आए, यानि कि तीन चीज का भाव होता है इसलिए हम लोग क्या होता है regression होता है यानि regression का पहला point है lack of vocabulary यानि आपके पास vocabulary का भाव है आप जब पढ़ रहे हो तो meaning clear नहीं है दूसरा point हो गया unfamiliar unfamiliar of subject matter यानि subject matter से आप क्या हो unfamiliar हो subject matter से आप अजान हो unfamiliar of subject matter subject matter से अजान हो और तिसा point हम लोग का होता है और वो है lack of concentration lack of concentration concentration का भाव है आपके पास यानि आपके पास concentration है तो हमने कहा lack of vocabulary vocabulary vocab का भाव आप पैसेज पर यह ट्राइं रूड़ पैसेज एंड़ रिकोगनाइज पर्टिकुलर मीनिंग्स आप पहचाही नहीं पा रहे होगा क्या मीनिंग इसका होगा क्या हिंदी इसका होगा तो क्या हो रहा है वह कैब का भाव है एक लाइन पर हा चार वह कैब नहीं आती दूसरा है अन फैमिलियर ऑफ सब्जेक्ट मेटर भाई जब आप पैसेज पर रहे हो आप हिस्ट्री के बिद्वान हो पैसेज पुछा है साइंस टेक का अब सोचो दो प्रक्ष में पीलर बढ़ गया एक लड़का साइंस पर रहा है पैसेज पुछा आर्ट का लड़का है साइंस अट का पेसज पुचा हुए निटागा पराइड के दिए मिलिगा नाम नहीं तो दिए तो जो चीज पेसज में है तो आप नाओन को ढूंद रहो कहा है के इसलिए क्या होता है बच्चे आदे बच्चे पास आदे बच्चे यानि comprehensive आने के लिए आपको multi reading, multi talented आपको होना पढ़ेगा, history का नोज रहना पढ़ेगा, geography का भी, quality का भी, economy का भी, आप knowledge में तब यह नहीं, कि आप history का भूक पढ़े, आपको जो किताब का नाम बताया, NCRT, योजना, कुरुषेतरा, tell me by, news में सुनते रहो, aware रहो, बसमें र vocabulary, and family year नहीं हो चाहिए, family year पहुत हो समझमा, क्या है भाई, और lack of concentration, concentration का भाव, concentration क्या है, पूजा करूँ, meditation करूँ, आँख बंद करके, यह तो और खतरनाक चीज है, जैसी आँख बंद करेगा, जो नहीं आना चाहिए, सब आजागा दिमाग में, इसलिए concentration के लिए meditation करूँ नहीं, तो करें क्या सर, तो आप बोल करके पढ़िए, आप टहल के पढ़िए, बोल बोल के पढ़िए, जब आप किसी इसको आवाज निकाल के पढ़ेंगे, बोल करके पढ़ेंगे, तो वह चीज आपकी दिमाग को फिट करेगा, आपका पांग लिखो, तीसरा पॉइंट, हाँ, हाँ, मेथट नहीं पढ़ेंगे, अला पांग लिखो, follow skimming and scanning method, follow skimming and scanning method, follow skimming, s-k-i-m-m-i-n-g, skimming and scanning method, follow skimming and scanning method, यह क्या होता है, सर, to skimming and scanning method को follow करो, अब यह होता है, skimming and scanning, skimming कहीं होता है, छूते हुए निकल जाना, जैसे मानलो, पैसे दिया है, अब पैसे दिया, यहाँ पे कोशन पूछा है, कि यह घटना कब घटी थी, जालिया वाला वाग कब घटना घटी थी, मानलो, यहाँ पे फैक्चुल हो गया, अब तुम्हारी आखें सिर्फ उस घटना को ढूण रहा है, यानि पूरा पैसेज पढ़ने की जरुवत, नहीं है, आपको पैसेज में बस वो ढूणना है कि वर्ड कहां मिल जाएंको, उस फैक्ट को ढूण रहा है, तो जहां पे फैक्ट मिल गया, अंडरलाइन कर दिया, वही तुम्हारा स्कीमिंग का लाएगा, तो स्कीमिंग का मत्ता होता है छूते हुए निकल जाना, जब आप पैसेज पर हो, तो पैसेज को छूते हुए निकल जाओ, दूसा पॉइंट क्य स्कीमिंग का मत्ता होता है, इंच इंच निकाल देना, एक एक सब्द पढ़ना, पूरी तरह से अब्जार कर लेना, तो जब आप पैसेज पढ़ें, तो इसके उनसार पढ़ना पढ़ेगा, और ये काम कब करेंगे, तब लिखो अगला पॉइंट, फर्स्ट, रिड देन पैसेज, फर्स्ट, रिड पैसेज, देन पैसेज, फर्स्ट, रिड पैसेज, देन पैसेज, अगला पॉइंट, फर्स्ट, रिड पैसेज, देन पैसेज, अब दो को मैंने क्या कहा, पहले अब क्या पहो, कोशन, फिर क्या पहो, ऐसा क्यों सर, अब मालो तुम्हें कही पहलिया कि पैसेज को पहो एक बार ना स्मझ में दुबारा फिर पहो ती बारा पहो अंदीलू गेट देख लिए ये उशू पैसेज जब तक ना समझ माथा रहा पढ़ती रहो आप पहले बताओ तुम पढ़ क्यु रहो तुम पैसे पढ़े क्यों रहे हो तुम्हार बस लक्ष है नहीं तो पहले यूशुड डिशाइड यूर गोल गोल कहां से मिलेगा कोश्चन से यानि कोश्चन जब तुम पहोगे तो कोश्चन का मतलब ही होता है वाट वेर वेन वाई हाओ ऐसा क्यूं होता है एक कहां होता है एक कब हुआ था राजा के बेटे के बेटे का नाम क्या था अब यहां से कोश्चन पूछा कि राजा के बेटे का बेटे का नाम क्या था तो जैसे तुम मिलेगा राजा किंग बेटा सन तुम्हा दिमाग क्या हो जागा? अलर्ट के रे कोश्चन में था राजा क्या बेता? तो जहां भी राजा मिला हुआ क्या करेंगे? अब अंटरलाइन करेंगे यानि यानि यू आप डिसाइड़ यूर गोल तुम्हार पास गोल मिल गया अब तुमको अंटर चाहिए जर। So फिए, यू है भी रीग कोश्चन अगें अगें अब कोश्चन को दो बार तिन बार तौमने कहा, क्या करना पहले? कि अट फिस्च रीग वाट पासेश्चन् देन रीग का बेता? आँना पैसे। सभाते हों पैसे। Kaiser Profis postal घुन लाइक लादे हैं मुझ गसा लुक्ष जुख मुल गया मैं तुमक्ने रहा हुआ है। तुमको इसलिए पेर आपे लाट आई तुम को राखश युद्धे रहा हुए। तो बीच में कंकर हो, पत्थर हो, जैसे पहुंचना वहीं तुम्हें, बस में रो, जब पता है कि हमको ढूंड़ना इस question का अंसर, बस इसमें ढूंड़ते रो, जब पढ़ोगे, तो माइं रलर्ट होगा, तो अब तुम्हें दिमाग क्या करेगा, कि वह पैसे समझ में आये, चाहे नाये, हमको अंसर मिल गया, काम खुत्म, अब गया, तो पहले क्या पढ़ना है तुम्हें, question, तब पढ़ना है तुम्हें पैसे, अब तब तुम्हेरा दिमाग, पैसे समझने का प्रयास नहीं करेगा, अंसर ढूंडने का प्रयास करेगा, और यह प्रैक्टिस का काम है, more and more पैसे बनाना है, क्लिर रहाना तक, अच्छी बात, हमने क्या क्या, skimming and scanning, तो आप, skim छूते नहीं करेगा, जब question पढ़ने पढ़ेंगे तब न भाई, हम छूते नहीं करेंगे, जब पता है कि पैसे, मैं यह धूंडना हमको, अच्छी ब question your, अगला point है, question yourself, question yourself, while reading the passage, कि जब तुम question पढ़ रहे हो न, तो तुम question करो अपने आप से, कि तुम पढ़ क्या रहे हो, इसका subject क्या होगा, इसका title क्या होगा, इसको पढ़ क्यू रहे हैं, जब तुम को पैसेज पढ़ हो, और question दो चार पुछ लो, कि हम इस पैसेज को क्यूं पढ़ रहे हैं, तो तुम्हा दिमांग कहेगा, कि इस question का अंसर डूनने के लिए, और एक साथ तुम पांचो कि तब तुम पैसेज पढ़ हो, और हमें साथ इमांग को कि हम पढ़ क्यू रहे हैं, तो पैसेज रहे हैं, इसको डूने, इसको डूने, इसको डूने, तो माइंड में पांचो चल रहा है, question, और पैसेज पढ़ जा रहे हो, तो तुम्हारा pain फढ़ फढ़ाएगा, यहां स यहां से रहा है cancer, यहां से रहा है cancer, और अब तो क्या करो, एक number, दो number, तीन number तुम्हें पैसेज में डालते जाओ, और पूरे पैसेज को पढ़ डालो, तो समया बात को, number करते जाओ, पढ़ डालो, जो पढ़ डालो, फिर अगें तुम कोशन पर हो, number one पर हो, बस उतना line, देखो, क्या answer मेरा है, option कि नहीं मेरा, option मेरा है, जिस option को option मारो, इसके साथ क्या करना है, वो द्यान देना है, इसके साथ सब का जोड़नी चोड़ किया है, तो सबसे पहला काम, आप लीजिए information, क्या लीजिए, information, कहां से, question से, और information लेने के बाद, आप क्या कीजिए, elimination, औ यानि, I, E, I, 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 E, I, को follow करिए, यह क्या हो देखर, तो सबसे पहले, जब आप questions को पढ़ेंगे, जब आप questions को पढ़ेंगे, तो आपको क्या मिलेगा, कि क्या पुछ रहे है, अब जब information मिल गया, मानों तुम्हारे पास चार option है, हिस्टरी का, उस चार question है हिस्टरी का, और चार option में, एक option हिस्टरी का है, बाकी तीन जगरफी का है, अब जब तक तुम question नहीं पहोगे, तुम कैसे कहोगे कि अंसर किसका है, तो जो history बाला होगा, वहीन अंसर होगा, तो आप क्या करोगे, इन्हों क्या करें एलिमिनेशन आप उस ओप्सन को हटाइए कि तुम गलत आ गये हो कि पहले काम हमने पढ़ा होगा पिछले क्लास में कि पहले भीड कम करो क्या करो कम भीड कम जैसे तुम अकेले हो चार तरफ से चार लोग तुम्हें पिटनी के लिए खड़ा है अब चारो को तुम मार रहे हो तो तुम जीत नहीं सकती तुम्हें चारो तुम्हें अटेक कर देगा तुम्हें क्या करना है उस चारो को देखो एक वार और देखो कि हमसे कम जोर कौन है कोई एक तो होगा चार है तो अगर चारो पहलवान है तो फिर खमाख निशी थे तो तुम चेक करो कि तुम तुम से कमजोर कौन उसमें है और उस कमजोर को पकड़ के इतना कुट दो कि अग्वार कि अग्र यह को पर यह कुट दो यानि पहले तुम एक को साफ करो भीड कम करो और जब भी कम करोगे न तुम्हा दिमाग खुलना सुरू हो जाएगा बस में आदो तो आप्शन क्या करो इलिमिनेट करो इलिमिनेशन मेथड़ आप्शन को हटा यह और तब तुम इंफेरेंस काम करना सुरू करएगा। इंफेरेंस ट्राइते हैं 6th sense को यहीजिए टिक इंस किसी का मनुमा लबाते हैं कि भाई यह अ तो आएगा ऐसा option यह तो answer नहीं होगा यह तो बिल्कुों क्यूं एक पता लगा। लेकिन सिक्सेंस करा कि अबल अंसर नहीं होगा समझ पारे हो बात को तो इस तरह से आपके पास इंफरेंस काम करेगा जिसको I.E. I कहते हैं, है एडिक मा ये टाइपस अब कोश्चन और कोश्चन के परकार टाइपस अब कोश्चन पहला लिखो परकार अब इस ताहन पर कारे पास इस ना पर कारेटी बीकमा हरेक्स्चन अब कररेगा तो अब आसान पर कारेपस अब जाएपस अब टिपस्चन पर एस हरेटी आदिए पास What is the title, central idea, theme, purpose, thesis? इस सब इकी चीज़े. आप से जो पूचल दे. What is the title पूचल दे? What is the purpose पूचल दे? What is the thesis पूचल पूचल दे? What is the central idea पूचल दे? तो कुछ भी पूचल दे, इसका अंसर क्से देंगे? तो लिखोगिंचे अंसर. लिखो इस तरह के प्रशनों का अंसर लाइन में होता है। इस तरह के प्रस्ट नो का अंसर words गराफ के ँंतिंचार लाइन होता है। जैसे इसं का अंसर हो तुम्हें तो कहिन मत जो बसPography अंतिंचार लाइन देखो वहिं पर के इसका टाइकल छुपा होगा। हुआ कि जिखाऊँगा कि एक बताऊग, ठेक है, टेक टू देरेक कोस्टन, डेरेक्ट कोस्टन, तो यह नहीं चीनता, लिखो, इस तरह के प्रसंवकां सर, पैसेल में अंक अन्यानिन्igation पारंच नहीं दिखता है कि चुक्कि यह फैक्ट पर बेस्ट होता है इस तरह की पैसे इस तरह की प्रश्णों कांसर पैसेज में सबस्ट दिखता है कि इस तरह की प्रश्णों कांसर पैसेज में सबस्ट दिखता है चुकि यह फैक्ट पर बेस्ट होता है चुकि यह फैक्ट पर बेस्ट होता है चुकि इस तरह कि प्रस्ण जो होते हैं वो फैक्ट पर बेस्ट होते अब फैक्ट पर बेस्ट है तो अता इस कांसर स्किमिंग मेथड से दिया जाना चाहिए अता इस कांसर skimming method से दिया जाना चाहिए अताइस का अंसर skimming method से दिया जाना चाहिए A-S-K-I-A-M-I-N-G skimming method से दिया जाना चाहिए नमर त्री indirect oblique implied idea question indirect I-N-D-I-R-E-C-T indirect oblique implied I-N-P-L-I-E-D implied idea question indirect oblique implied idea question indirect oblique implied I-N-P-L-I-E-D फिर से बोल रहा हूँ indirect I-N-D-I-R-E-C-T indirect oblique oblique का साइन देना है implied I-N-P-L-I-E-D implied idea question indirect oblique implied idea question ए क्या होता भाई तो लिखो इस तरह के प्रेश्णों इस तरह के प्रेश्णों का अंसर fact concept plus reasoning से निकाला जाना चाहिए इस तरह के प्रेश्णों का अंसर fact concept plus reasoning से निकाला जाना चाहिए केर हो गया अब एक example पेस्ट कर रहा हूं कि आपको देखो कैसे लगाते हैं दिमाग तो लिखो example कि एक मैं पैसे लिखवा दे रहा हूं दो दो तिन लाइन का लिखो तक पता चले कैसे निकालते हैं लिखो in summer in summer मतला summer में in summer in summer a polar bear mother a in summer a मतलब a polar bear mother polar polar bear polar bear mother in summer a polar bear mother emerges e-m-e-r-g-s emerges इमर्ज़ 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 इमर्ज emirges from its dance with 3 months old 3 months old cubs c-u-b-s cubs मतल बच्चा फिस बोल राउं in summer a polar bear mother emirges from its dance with 3 months old cubs लब लिखो question question लिखो a polar bear mother births मतल पोलर bear mother जन्म देती option a winter option a winter option b rainy option c summer option c summer option d autumn autumn a u t v m n अब चार होगे अब इस पैसेज को पहले तुने सुना होगा तो सही है नहीं सुना होगा तो गलत हो जागा अब सुनो question पूछ रहा है मैं आपसे पूछ नहीं देगा अंसर अब question सुनो क्या कह रहा है कि polar bear mother birth अब बोलो इस question का कोई link पैसेज में है यह कहा है यह कहरा birth जन्म कब जती है question में कहीं पैसे में कहीं जन्म कब जिक्र है जी पैसेज में कहीं लिखा है कि प्रोड़ में जन्म दिया बचा को तो कोई link है यानि यह हुआ implied idea question यानि पैसेज में अंसर नहीं है हमको लेना पड़ेगा fact तो fact कितना इतलास है summer एक fact मिला summer दूसा fact मिला तीन महिने का बच्चा यह क्या fact अब हम निकालेंगे concept कि भाई जन्म दिया होगा तीन महिना पहले यानि summer में उसका बच्चा तीन महिने का है तो जन्म लिया होगा तीन महिना इसका मतलब इसका अंसर summer नहीं होगा तो एक option कटा अब दिमाग लगा है कि जन्म समर में नहीं हुआ होगा अब बोलो examiner तुमसे रीतू का ज्ञान चेके नहीं किया कि भाई इसको season का ज्ञान है कि नहीं तो examiner एक सथ कई चीछ चेक कर लेता है हमने क्या कहा comprehension का मतलब होता है समझदारी यानि आप में कितनी समझ है वो सब चेक कर लेता है तो अजय तो पता चल गया भाई कि समर नहीं होगा तो समर से ती महिना पहले क्या होता है इसका ज्ञान रहेगा ते भी ने बनाऊगे तो इसका अंसर होगा winter अंसर क्या होगा winter सुन्मेहाई बात तो इसका अंसर क्या होगा आप पर त्यक्ष है, आपको दिमाग लगाना पढ़ेगा, ठीक है, चौथा पॉइंट लिखो, चौथा कोई टाइप्स नहीं है, पॉइंट दे रहा हूं, क्या दे रहा हूं, हीरी बना लो, कीवर्ड, लिग लो, कीवर्ड, कीवर्ड, मतलब की दे रहा हूं, जैसे समझ लो पर ले क्या लिख वा रहा हूं, जैसे आपके पास चार उप्सन है, राइट, पैसेज में क्या लिखा मतलब नहीं, चार उप्सन होता है भाई, जैसे मान लो, कि ये पैसेज है, राइट, यहाँ पे कोश्चन नमर वन दिया, उप्सन A, उप्सन B, उप्सन C, उप्सन D, राइट, अब इस पे चार, यहाँ पे कोश्चन नमर वन दिया, यहाँ पुछ लिखा होगा, इसी कर आप चार उप्सन निकालते कि कौन सही है, राइट, अब सोचो, कि इस चार उप्सन में, किसी ओप्सन मान लो लिखा है, आलवेज, आलवेज से स्टार्ट है, तो ध्यान देना, जिस ओप्सन में आलवेज है, वो ओप्सन 99% अंसर नहीं होगा, क्योंकि आलवेज कोई चीज़ होता ही नहीं, ठीक है, तो वही चीज़ लिख पा रहा हूँ, कि उप्सन में आलवेज से स्टार्ट होगा अंसर नहीं हो सकता 99%, तो लिख लो कोई होगो से बढ़ेज है, अलवेज, एवरी, एवी, एरवाई, एवरी के वाली को, ओनली, ओनली, ओनली के वाली को, नो, नो के बाद नेवर, अन एवी एर, मस्त, M-U-S-T, अल, A-D-A-L-L, हब तो, हज तो, हद तो, हज तो, हज तो, हज तो, dot dot, E-T-C, इन सारे शब्दों से, always, every, only, no, never, must, all, has to, have to, had to, से, बने संतेंस, से, से बने संतेंस, प्राया अंसर नहीं होते, से प्राया अंसर, नहीं होते, प्राया का मतलब क्या होगा, 90%, मतलब इससे, अगर कोई संतेंस बनेगा न, तो, प्राया अंसर, नहीं होगा, मतलब उसको बचना है, उससे क्या करना है, बचना है, बच्चे तो यह था कॉमप्रेहेंशन का एक theory जो हमने आपको पढ़ाए अब आपके पास कॉमप्रेहेंशन का ऐसा किताब होगा जिसको आप निकाली इसमें लिखाओगा close test कॉमप्रेहेंशन PQRS इससारे चीज और आपके पास इसको आप निकाले इसमें निकाली आप कि 79 को छोड़ो कि 79 से कॉमपेंश रूओ है ना लेकि मैं कह रहा हूं निकालने के लिए 121 निकालों पेस नहीं हो चाहिए पुरानी हो कोई प्याज हो पैसे 48 निकालो अब 48 पैसे क्यों दिया हूं कि उसमें 15 15 कोशन है पैसे में ज्याधा तर कितने कोशन होते हैं पांच लेक 48 से लेकि 55 तक 15 15 कोशन क्यों क्योंकि एक पैसे में पांच कोशन होते हैं हमने एक पैसे में 15 कोशन दी है यहीं तुम एक पैसे बनाओगे तो 15 तरीके से सोचोंगे कि तुम्हारा दिमाग शार्प होगा ज्यादा इसलिए प्रैक्टिस के लिए मैं 48 से 55 तक का टास्ट दे रहा हूं कितना टास्ट दे रहा हूं 48 से 55 बनागे कब लाना है अगले मंगलवार को लेकिन तुम बनाओगे कैसे वह आज बनवा कर दिखाता हूं क्योंकि टास्ट दे दूंगा तुम करोगे नहीं कि इतना पहाने के बाद टास्ट के फैदा नहीं होगा फाइदा होगा जब मैं तुम्हें करके दिखाऊंगा बनवा के दिखाऊंगा और फिर कहूंगा कि जैसे मैं सोचा वैसे ही तुम हर एक दिन बनाना जब हर दिन बन तो मेरा थौट तुम्हारा थौट मिल गया अंसर मिल गया तो अपने आपको प्रेज कर लेना कि सही बन रहा है बास मेरो तो एक एक पैसे की धजियां कैसे उड़ाएंगे तो 48 बना कर देखते हैं για exemplo 40 बनाओ किसा क्या कर देखते हैं अब 40 बनाने के लिए क्या करना होला तो जैसतर को मिलू की सजा क्यों दी गई किसका मतलब को घिच्टर रहा होगा उसको मिलुक्त हो और करतान के। the gesture's business was too gesture का काम क्या था कुछ ने कुछ काम करता होगा the king did not pardon gesture because माफ नहीं किया अब मुत्यूस रादी है माफ क्यों नहीं किया भई the king went to suggestion prison because gesture's राजा मिलने गया jail में क्यों which of the following system is true कौन सत्य है which of the false कौन गलत है आगे पुछा synonyms overlooked kutu तो हमने पढ़ा कि लॉंग लॉंग अगो लॉंग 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 अगो बहुत में पहले की बात है देर लीव ड़किंग एक राजा रहता था हूँ हैड अफेवरेट जेस्टर नीज कोट उसके दरवार में उसका पसंदीदा जेस्टर का मतलब होता जोकर जोकर के मतलब क्लाउं जेस्टर मजा किया मजा किया था उसका दरवार में अच्छी बात अब कहरा है कि उसके दरवार में एक जोकर क्लाउं हुआ करता था मजाक् realistically करता था the justice business wise to gesture यह तो मिलके है बाभू? Qution number two क्योंकि देखो, जेश्टरस बिजनेस वाज टू? यहां मिल राज जेश्टरस बिजनेस वाज टू? मिले है बाप्सन? Amuse the king, amuse the man bahla na and the courtiers, Raja का और उसके दर्बारियों का दोनों का man bahla था अब जो लड़का पैसेज नहीं पढ़ेगा वो सोचेगा कि जेश्टर इंटर्टेन करता था king को और राणी को थोड़ेगा, राणी को भी तो अब संगे मार देगा? जब कि अंसर सही कौन होगा? B, entertain the king as well as the courtiers राजा के साथ साथ उसके दर्वारियों का भी मन बहलाता था समझ मैं आज सबको? सबको उस किताब है की नहीं है? चलो, question number 3 अब कह रहा है justice business was to amuse the king and the courtiers he was allowed much liberty उसको बहुत ज्यादा छूट दिया गया था अब liberty बड़ हमको और मिला है देखो Amuse मिल गया? Amuse कहा नमबर है देखो पहले बारा नमबर बारा नमबर कोशे देखो Amuse है जी? तो Amuse का उल्टा क्या होगा? Disgust तो बोलो बारा का अंसर भी हुआ का नहीं हुआ? Liberty Liberty का उल्टा क्या होगा? Slavery C Liberty का उल्टा? Slavery तो बोलो तेरह का अंसर C मिला नहीं मिला C Clear घर पर सांधी से पढ़ना? ठीक है वो गया अंसर? अब देखो आगे पढ़ते हैं तो हमने यहां पर कहा की Liberty दिया गया था By the King राजा के द्वारा उसे बहुत ज़्या छुट दिया गया था Who Overlooked Overlooked भी बढ़ दिया है जिसको तो नजर अंदाज करना Overlooked तो मिल जागा? 7 नमबर में नजर अंदाज मतलब इग्नोर करना B answer हो गया? 7 का B हो गया? तो Overlooked Even the Unkindest Jokes अगर कोई बेहुदी के मजाग भी करता ना तो उसको नजर अंदाज कर देता हो नजर अंदाज कर देता भाई कोई बात ने हसा तो खाली जैसे घर में छोटा बच्चा होता है छोटा बच्चा अपने बड़े भाई को मारा बड़े भाई ने का पापा देखो बावू मारता है कहता अरे कोई बात ने बावू है मार खाले जोटी बच्चे को लगा कि भाई हमको तो तारीफ हो रहा है उस चोटे बच्चे ने ने ममी को 2-4 खीचा ममी ने कहा देखो जी बाबू मार रहा है तो आपने कहा बाबू मार मार ममी को और मार ममी को और मार एक दिन ऑफिस से बॉस उसको बुलाया दो चार लोगों को कि घर में पार्टी देते हैं पार्टी दिये और पार्टी देके बच्चे को गोदम उठाया और सबकों मिलवाएंगा ना भाई बहुत सुसके पास ले गए बच्चे को मेरा ही है जैसे ही बोला मेरा ही है उपर से बच्चा दो खीज दिया उस बच्चे को लगा कि मेरी तारीफ होगी कि पिटना है दो हाथ मुझे अब ए उस सोचो उस बच्चे कितना गुसाया होंगा ऌत्चान स्टार्टिंग में अगर उनुक दीया होता आथ ध气 उस चोटे को युट बड़े को औरी ही पिटना है असकंछ उस भुधि बच्चे को पफासए में फेख़ार बंसले बैं जा आया है कर दो कहने का सेंसे है की ओवर लुक्ट इवन द अनकाइंडेस जोग अगर कोई बेहूद्गी मचागी करता तो क्या करता नजर अंदाज एज रिजल्ट आफॉड सिर्च्टर अजर्डर भी एम पूश्यृद्ध फूराब छल्डग अगर बन गया जोगे अच्छे एह एक आगे देखो Sun रगाइ बात बित गयी लिग और ट्रेबल विए वन अग frame एक दिन और जेश्टर गेब अनिंटेंशनल ओफिस लुकिंग अनिंटेंशनल ओफिस यानि जो था जो कर राजा की पती अनिंटेंशनल ओफिस गैर इरादतन अपराद जैसे छोटा बच्चा अपने बाप को दोखिस दिया उसे पता होता कि बाप को नहीं मारना है तो नहीं मारता उसे पता था बच्चे को लेगि फिर भी चल गया तो चल गया जिस परकार राजा न उसको छूट दे रखा था कि कुछ भी बोलो बस हसाओ तो भाई उसको बोलना था राजा कि प्रती कुछ कह दिया काली गलोज उसастा होगा भाई हसी मजाग कब होता है हंसी तब आता है जो निगर्टी बात हो अच्छी बात हुआ तो जब बुरी बात करो किसी को किसी खिचाई करो तो हसी आती है अब दरवार मेतने लोग सब एठते थे हंसी मजग कब होता है हंसी तब आते है लो निगटी हो अच्छी बात है जनन सकते हों यह गlaवरह बात करो जब बूरी बात करो एकिसी को बैखते होते होता है किसी इस यह करत थे कि इस हम्हें डे युठ करता होगा तो रहा है वह जेश्ट्र प würd आख गया तो हसता हुआ सब कि भाई सही बात, मजाग कर रहा है, जहसी आती होगी, तो यह क्या समगा, तो यहां क्या समगा, वन दे, होईबर, जेश्टर गेव अन इंटेंशनल ओफेंश तो दे किंग, गैर इरातन अपराद कर बैठा, अब कर बैठा तो भाई, निकल तो गया, the king at once condemned to death, condemned का मतलब होता है, निंदा करना, लेकिन पैसेज में निकल रहा है, सजा देना, तो राजा जो है, उसको सजा दे दिया, मिर्तिव का, condemned him to death, मिर्तिव सजा दे दिया, अब कंडेम्ड बढ़ मिला हो, कही निकल देखो, किने नम्बर में है, 8 नम्बर, कंडेम्ड का बोलो, संटेंस नहीं हो जागा, तो कंडेम्ड का अंसर दी हो गया जी, तो कंडेम्ड दू दू देथ, मिर्तिव सजा दिया, यह जिस्टर फेलन एजनीज कर दोन के बल मिलिग ऑलगिल्व जैश्टर, सारा ज।ार जौ्रे बुल गया जो, मिर्तिव किस जा सुनके सारा जो क्राई भूला गूटने के बल गीरा देश्टर फिलोजनीज एन प्लीडेट फॉर इस लाइफ जीवन की भीख मांगा प्लीडेट कहा है जी? पंदरा प्लीडेट का उल्टा हो जागा ओडर्ड क्या उल्टा हो जागा? ओडर्ड तो प्लीड फॉर इस लाइफ जीवन की भीख मांगा बड़ देखेंग रिफूज तो अल्टर अल्टर शेंटेंस लेकिन राजा उसके सजा को बदलने से इंकार कर दिया बदलने से इंकार कर दिया और जेल फेज़ दिया होगा, और का करेगा उसको? अब बामला बिद गए इसमें अब जागा सोचो जिस राजा को पूरे दरवार में रोज हंसी मजाग हो रहा है अब जो हंसी मजाग कराने बाला है वो चला गया जेल तब जाग सोचो कि उस राजा को दरवार में मन लगेगा क्योंकि जिसको हंसनी की लत लग गई है, नसा आ गया है वो फिर नहीं हंसका तो बिचे नहीं छाय रहेगा उसको आप खुद हो तो नहीं भाई आपका जब अपना कोई भी छड़ जाता है आप टो लगता है दुनिया उचड़ गई नदीद करता है नँरात करताorama कि ना भूख लगति एने प्यास लगती है भ्म क्यों भी लगताई दुनिया में की काम का छीcak में यह उसके पाइब जीवन दूरा था लगता है ना सम्टाइम्स दो चार दिन दस दिन पंदर दिन फिर हम कोशिस करते हैं कि किस तरह से उससे तार लगे नहीं नहीं तो बेचे नहीं दिली दिली लगता हुजड़ गया तो क्या था यहां पर वन डे हां कहां गया जी बट्ड़ की रिफूट अटर दा संटेंस लिग राजा उसकी सजाग को बदलने से निकार कर दिया वन डे दा किंग विस्टेट डजेश्टरी प्रिजन अब राजा यहां बेचेन था उसे हंसी मजाक मिल नहीं रहा था अब जेल दरवार के जो सब थे दरवारी उस सब संटा चाहे थे उनको लगा कि भाई राजा की भुरोसा नहीं दे दिया उसमें सुझा हम लोग कुछ बोलेंगे तो कटवा देगा तुरत इसलिए राजा कुछ बोलता दीन है जी जी सर आप जो कह दे हैं सनाता चाहे दरवार में सनाता कि भाई बाई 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 बचके रहो है न तो अब उसे मिलने गया तो यहां की पीछे क्या है भाई राजा है इक्छा हुए चल कैं मिलने यह से तुजेश्टर जोकर से का आइम वेरी सोरी माइफ यार हमसे गल्ती हो गया आइकांट ड़्या यूर लाइफ तुम्हारे जीवन को स्पेर नहीं कर बाया बचा नहीं पाया इस पर मतलब नहीं पर है चापो अश्पेर का मतलब क्या होगा सेव करना सी अंसर तो अश्पेर लाइफ मैं तुम्हारे जीवन को बचा नहीं पाया बट आइक अगने लाइव बन कंसेशन लेकि मैं तुम्हें एक छूट दे सकता हूं ऀु कैसे मरना चाहते हो कब मरना चाहते हो तुम्हे दग्ले जेस्ट्र ंचांस भय चलार तुम्हें जैस्ट्र था है चलाएक और मेरे फीवर निवां बात आ रहा है उसने काइड चूझिषू द्दे कितने महान हैं to die of old days हम तो बुढ़ा पे मरना चाहते to die of old days बस मच गए इस तरह का है पैसे था अब आप एक भी कोश्च मनाएंगे सब बनेगा आपस सब बन जाएगा तो understanding अगर clear हो तो पैसे जाएँ से बन जाएगा अगर समझ नहीं clear हो तो पैसे नहीं बनेगा जैसे why was gesture sentenced to death बता अंसर कौन सा होगा see because he hurt the king unintentionally क्योंकि वो राजा को unintentionally hurt किया था the gesture is business was to gesture काम क्या था entertain the king as well as the courtiers the king did not pardon the gesture because माफ नहीं किया था यह तो कही रिजन दिया वह ही नहीं तो अंसर हो जागा c d e e answer हो जागा the region has not been given बोलो कहीं बात आया जी कि माफ क्यों नहीं किया था यह बात कहीं आया है नहीं आया है the king went to gesture prison because मिलने क्यों गया क्योंकि एक च्छा हो गई चला गया तो अंसर हो जागा B which of the following is true कौन सत्ते है देश्ट्रें जो आया मैक्समों लिबर्टी जोकर को मैक्समों चुट दिया गया था अलाइन सत्ते है जी और को लाइन सत्त नहीं होगा फिरिसमें चटे का अंसर दी लगा लो which of the following is false गलत कौन सा है तो गलत दी बाला है क्योंकि वो घुटनीक पल गिराते सत्त है लेकिन वो गिवेन प्रिसमेंट ओठासा छुट नहीं मांग रहा था वो जीवन की ओक्समांगा था यह नहीं कहा था कि मिर्टू की बदली हमको δे दिजे उमर कहते ऐसा नहीं कहा था उस नहीं उसने कहा था कि हमको लाइफ बचा देजिए। प्लिड़ेट फॉर इस लाइफ जीवन की भीक मांगा था उसने। इसलिए इसका दी अंसर गलत है। ठीक है, और रूट पता चलीगे आपको। उसलिए प्लिट नाट, ऐसलिए वाइफ निवसेंच फॉर्य जश्डर कलाउन होई गया। अम्यूज हो गया। डिश्गस्क्ष्ण लिवर्टी वगया, स्लेवरी स्लेवरी स्लेवरी, अल्टर हो गया। अप्लिड़ेच हो गया और जबच्ष्ण। किरें तो ऐसे ही आपको जिसने पहा इस पैसे को फिर पढ ना फिर सेंसर लगाना फ्रीकर करके और फिर फार्टीनाइन 5000 थच्छा रहों गार अगले मंगलवार को आप को आठ pu किताब चेक करूँगा और फिर रभी आ कि नहीं बनाया अगर बना दिया तुमाया लेवल अया बढ़ना शुरू हो जाएगा पढ़ने से डरना मत पढ़ना है इसको दुबारा पढ़ना तीबारा पढ़ना और फिर इसको देखना सबाब को बनना शुरू हो जाएगा ठीक है थैंक यू वरी मच्छ